इस वीडियो में आपको Realme C55 smartphone के टॉप सिक्सटी, जी हाँ दोस्तों साठ से ज़्यादा इंटरेस्टिंग ऑसम कमाल धमाल के फीचर्स बताऊंगा, ताकि आप इस वीडियो को देखकर अपने स्मार्टफोन को बहुत ही इंटरेस्टिंग ऑसम कमाल धमाल तरीके से यूज़ कर सके। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले यहाँ पर व्यू प्रोडक्ट पर क्लिक करके कोई भी एक स्मार्टफोन के प्राइस पर ज़रूर क्लिक करना। सबसे पहले फीचर की बात करते हैं, आप स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो थ्री फिंगर को नीचे लेकर आना, स्क्रीनशॉट लग जाएगा। इसके अलावा वॉल्यूम माइनस बटन और पावर बटन पर आप एक साथ इस तरह से प्रेस करेंगे तो भी स्क्रीनशॉट लग जाता है। अगर आप दो दो एप्लीकेशंस को एक ही फ़ोन में एक ही वक्त में एक ही स्क्रीन में यूज़ करना चाहते हैं तो एक एप्लीकेशन ओपन करके थ्री फिंगर को ऊपर लेकर जाएंगे तो नीचे एक और स्क्रीन निकल कर आएगा। आप यहाँ पर दूसरा कोई भी एप्लीकेशन कुछ इस तरह से ओपन करके यूज़ कर सकते हैं। ये देख सकते हैं ऊपर वाला ऐप नीचे, नीचे वाला ऊपर भी आप यहाँ पर इस तरह से कर सकते हैं। ड्रैग करके छोड़ेंगे नीचे चला जाता है। अब मान लो आप दो एप्लीकेशंस के बीच में काम कर रहे हैं, एक एप्लीकेशन ये है और दूसरा एप्लीकेशन ये, तो आपको उस पहले वाले एप्लीकेशन में जाने के लिए इस मेनू बटन पर डबल क्लिक करना है। वापस से उसी एप्लीकेशन में जाने के लिए इसी मेनू बटन पर डबल क्लिक करना है फास्ट। अगले फीचर की बात करने के लिए आप कोई भी ऐप को ओपन करते हैं, मेनू बटन पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर थ्री डॉट पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर मिलता है फ्लोटिंग विंडो। आप इस पर क्लिक करेंगे तो ये विंडो में ओपन हो जाता है एप्लीकेशन। साथ में आप दूसरा एप्लीकेशन ओपन करके कुछ इस तरह से यूज़ कर सकते हैं और इसको आप इस पर क्लिक करके बड़ा कर सकते हैं, यहाँ से इसको निकाल भी सकते हैं। अगले फीचर की बात करने के लिए आप यहाँ पर मेनू बटन पर क्लिक करेंगे तो थ्री डॉट पर क्लिक करना है। उसके बाद आपको यहाँ पर मिलता है हाइड कंटेंट, मतलब यहाँ पर मेनू में जो एप्लीकेशंस आपको दिखते हैं उनको भी आप ब्लर कर सकते हैं, उनको हाइड कर सकते हैं, मतलब, मतलब अंदर का डेटा नहीं दिखेगा, उस ऐप में आप क्या यूज़ कर रहे थे नहीं दिखेगा। इसको भी आप बंद करना चाहे तो इस तरह से आप हाइड कंटेंट कर सकते हैं। अगले फीचर की बात करने के लिए आपको आना है दोस्तों इस फ़ोन के सेटिंग्स में। यहाँ पर आपको डिस्प्ले एंड ब्राइटनेस में आना है। ये लाइट मोड है, आपको कर लेना है डार्क मोड, तो आपकी आंखों को इफेक्ट नहीं पड़ता है स्क्रीन का और बैटरी भी कम कंज्यूम होती है। आप इसको एनी टाइम ऑन करके यूज़ करना। मैं थोड़ी देर के लिए ऑफ करता हूँ वीडियो रिकॉर्डिंग करने के लिए। इसके अलावा नीचे आने के बाद आपको यहाँ पर मिलता है ऑटो ब्राइटनेस को आप ऑन करेंगे तो जैसे आप धूप में जाते हैं तो ऑटोमेटिक ब्राइटनेस ज़्यादा होता है और आप जैसे अंधेरे में आते हैं तो ऑटोमेटिक ब्राइटनेस कम होता है। लाइटिंग कंडीशन के हिसाब से ब्राइटनेस कम ज़्यादा होते रहता है। इसके अलावा नीचे आने के बाद आपको यहाँ पर मिलता है आई कंफर्ट, यहाँ से इसको ज़रूर ऑन करना दोस्तों, आपको फ़ोन कुछ इस तरह से हो जाता है, मतलब डिस्प्ले का कलर कुछ वार्म हो जाता है। आपकी सेहत के लिए इसको ज़रूर ऑन करना, ये क्या है आपको मैं बताऊँगा। आपने इसको ऑफ किया तो आप रात में फ़ोन को यूज़ करते हैं तो ब्लू लाइट्स आपकी आंखों में जाएंगे। जैसे ब्लू लाइट्स आपकी आंखों में जाते हैं आपको नींद नहीं आएगी। आप इसको ऑन करेंगे तो ब्लू लाइट्स फिल्टर होंगे। रात में आप फ़ोन को यूज़ करते हैं इसको ऑन करके तो आपको टाइम टू टाइम नींद आएगी रात में, जो आपका सोने का वक्त होता है। आप इसको ऑफ बिल्कुल भी मत करना, मैं थोड़ी देर के लिए ऑफ करता हूँ वीडियो रिकॉर्डिंग करने के लिए। बैक आता हूँ, आपको यहाँ पर मिलता है इसी डिस्प्ले एंड ब्राइटनेस setting में आने के बाद फॉन्ट, यहाँ पर अगर आपकी आंख कमज़ोर हैं, आपको ठीक से नहीं दिखता, तो यहाँ से आप अपने फ़ॉन्ट्स को बड़े कर सकते हैं। आप बड़े करेंगे तो आपको अच्छे से दिखेंगे, इतने बड़े बड़े फ़ॉन्ट्स दिखेंगे। अगर आपके आंख कमज़ोर हैं तो आप यहाँ पर कर लेना इसको अपनी मर्ज़ी के हिसाब से। इसके अलावा इसके ठीक नीचे मिलता है डिस्प्ले साइज़। यहाँ पर आप आपका जो डिस्प्ले है ना, ये बटन्स के साथ में बड़ा कर सकते हैं। पूरा अंदर का जो स्क्रीन है ना, ये बड़ा दिखेगा आपको। ये भी आप अपनी मर्ज़ी के हिसाब से कर सकते हैं। इसके बाद इसी डिस्प्ले एंड ब्राइटनेस setting में मिलता है यहाँ पर ऑटो स्क्रीन ऑफ। यहाँ पर आप मैक्सिमम तीस मिनट्स तक कर सकते हैं। आपने एक मिनट कर लिया तो आपने फ़ोन को यूज़ करना बंद कर दिया है, लेकिन स्क्रीन ऑन है तो एक मिनट के बाद में ऑटोमेटिक डिस्प्ले ऑफ हो जाता है। इसके बाद आपको यहाँ पर मिलता है स्क्रीन रिफ्रेश रेट। आप इसमें मैक्सिमम नाइन्टी हर्ट्ज़ तक कर सकते हैं। आपने नाइन्टी हर्ट्ज़ किया तो आपका स्मार्टफोन स्मूथ चलता है दोस्तों। नाइन्टी हर्ट्ज़ पर इसको सेट कर लेना। अगले फीचर की बात करने के लिए आपको यहाँ पर फ़ोन पर क्लिक करके थ्री डॉट पर क्लिक करके सेटिंग्स में आना है, कॉलर आईडी एंड स्पैम में आना है। आ, ये ऑफ है तो इसको ऑन कर लेना। आपको स्पैम कॉल वगैरह आते हैं तो आपको पता चलेगा, जो भी कॉल आएंगे वो वेरीफाई होकर आएंगे। ब्लॉकेड नंबर्स में आना है, अननोन को ऑन करेंगे तो जो नंबर आपके फ़ोन में सेव नहीं है उन नंबर से आपको कॉल ही नहीं आएगा। इसके अलावा आप इसको ऑफ करके ऐड ए फ़ोन नंबर पर क्लिक करके हम पर जो भी नंबर डायल करके हम पर ब्लॉक पर क्लिक करेंगे, ये नंबर ब्लैक लिस्ट में पड़ जाता है। इस तरह से आप इसको ब्लैक लिस्ट से निकाल भी सकते हैं। एक स्टेप बैक आने के बाद आपको कॉलिंग अकाउंट्स में आना है, यहाँ पर आंसर एंड कॉल्स में आना है। इस setting को ऑन करके डिले ऑटो आंसर पर क्लिक करके आप यहाँ पर मैक्सिमम टेन सेकंड्स कर सकते हैं। अब मान लो ब्लूटूथ वगैरह कनेक्ट है तो जैसे आपको कॉल आता है तो दस सेकंड्स के बाद में ऑटोमेटिक कॉल रिसीव हो जाता है। आप इसको चाहिए तो ऑन कर सकते हैं, मुझे तो नहीं चाहिए। इसके अलावा press power button to end calls, इसको ऑन करेंगे तो अब मान लो आप कॉल पर बात कर रहे हैं, आपको कॉल काटना है तो पावर बटन पर एक बार क्लिक कर देना, कॉल कट हो जाता है। उसके बाद ये ऑफ है तो इसको ऑन करेंगे तो जैसे आप किसी को कॉल करते हैं, जैसे वो कॉल रिसीव करता है और आप कॉल पर बात कर रहे हैं, जैसे कॉल कट हो जाता है, इन दोनों केसेस में आपका स्मार्टफोन वाइब्रेट होता है। आता हूँ एक स्टेप बैक, आपको यहाँ पर आना है मोर सेटिंग्स में, फ्लैश ऑन कॉल को ऑन कर लेना। अब मान लो आपको कॉल्स आते हैं तो जो पीछे फ्लैशलाइट है ना, वो फ्लैशलाइट ब्लिंक करता रहेगा, मतलब फ्लैशलाइट लगेगा। आता हूँ बैक, इसी सेटिंग्स में आने के बाद आपको एकदम नीचे आना है, आपको कॉलर आईडी अनाउंसमेंट में आना है, अनाउंस कॉलर आईडी पर आप क्लिक करके इसको ऑलवेज कर सकते हैं। अब मान लो आपको कॉल आता है तो जो आपको कॉल आ रहा है वो नंबर किस नाम से सेट है वो नाम आपको इस स्पीकर में सुनाई देगा। आप कहीं भी फ़ोन को दूर रखे हैं तो वो नाम सुनकर पता कर सकते हैं इस बंदे का कॉल आ रहा है बोलकर। अगले फीचर की बात करने के लिए आपको इस फ़ोन के सेटिंग्स में आना है, यहाँ पर आपको आना है दोस्तों नोटिफिकेशंस एंड स्टेटस बार में। इसके बाद आपको यहाँ पर स्टेटस बार में आना है, टाइम पर आप क्लिक करके यहाँ पर do, do Not show करेंगे तो यहाँ पर आपको टाइम स्टेटस बार में नहीं दिखेगा। आप यहाँ पर करेंगे शो आवर्स एंड मिनट्स करेंगे तो आपको घंटे और मिनट्स दिखेंगे। इसके अलावा आप सेकंड्स भी कर सकते हैं साथ में, यहाँ पर घंटे भी दिखेंगे, मिनट्स भी दिखेंगे और कितने सेकंड्स चल रहे हैं वो भी दिखेगा। आप ये कर सकते हैं अपनी मर्ज़ी के हिसाब से। इसके बाद यहाँ पर नोटिफिकेशन आइकन्स हैं, मतलब आप यहाँ पर do not show करेंगे तो कोई भी ऐप से आपको नोटिफिकेशंस आते हैं तो उनके आइकन्स वगैरह आपको कुछ भी यहाँ पर नहीं दिखेंगे ऊपर। यहाँ पर आप करेंगे शो नंबर करेंगे तो अब मान लो आपको 10 एप्लीकेशन से नोटिफिकेशंस आते हैं तो 10 बोलकर यहाँ पर आपको क्वांटिटी दिखेगा। शो आइकन्स करेंगे तो जो जो एप्लीकेशन से आपको नोटिफिकेशंस आए हैं उनके आइकन्स यहाँ पर आपको दिखेंगे। इसके अलावा बैटरी स्टाइल पर क्लिक करके यहाँ पर आप do not show करके बैटरी का बॉक्स यहाँ से हटा सकते हैं। इसके अलावा लूप वर्टिकल हॉरिजॉन्टल आप यहाँ पर कर सकते हैं। मैं लूप करता हूँ, यहाँ पर गोल सा अच्छा दिखेगा ये बैटरी का बॉक्स। इसके अलावा बैटरी परसेंटेज को भी ऑन कर सकते हैं बैटरी परसेंटेज देखने के लिए। इसके अलावा रियल टाइम नेटवर्क स्पीड ये ऑफ है तो इसको ऑन कर लेना। अब मान लो आप इंटरनेट यूज़ कर रहे हैं तो आपकी इंटरनेट की स्पीड कितना है, कितने एमबीपीएस, कितने केबीपीएस है, यहाँ पर आपको ऊपर दिखेगा। इसके बाद ये जो सारे फीचर्स ऑन है ये क्या है आपको मैं बताऊंगा। जैसे कि यहाँ पर ब्लूटूथ वगैरह वाईफाई वगैरह ऑन है, यहाँ पर बताऊंगा मैं ब्लूटूथ ऑन करके। ब्लूटूथ ऑन किया, यहाँ पर उसका आइकन दिख रहा है ब्लूटूथ ऑन है बोलकर। यहाँ पर मैं इसको ऑफ करूँगा तो ब्लूटूथ ऑन रहेगा, काम करेगा, सब कुछ करेगा, लेकिन उसका आइकन नहीं दिखेगा। तो यहाँ पर इन फीचर्स में आ, किस फीचर का आइकन यहाँ पर ऊपर स्टेटस बार में आपको नहीं दिखना चाहिए, बस आप सिंबल हाइड कर सकते हैं, यहाँ से बंद कर लेना। आता हूँ एक स्टेप बैक, उसके बाद मोर सेटिंग्स में आना है, display data usage in notification drawer ये ऑफ है तो इसको ऑन कर लेना। अब मान लो आप सुबह से लेकर अभी तक कितना डेटा यूज़ किया है, कितने एमबी कितने जीबी यूज़ किया है, यहाँ पर आपको बताएगा दोस्तों ऊपर। इसके बाद यहाँ पर नोटिफिकेशन हिस्ट्री ये ऑफ है तो इसको ऑन कर लेना दोस्तों। तो जैसे आपको नोटिफिकेशंस आते हैं, आपने क्लियर किया तो यहाँ पर वो सेव हो जाएंगे। बाद में आप आकर देख सकते हैं किस किस ऐप से आपको नोटिफिकेशंस आए थे। इसके अलावा आपको व्हाट्सएप में कोई भी मैसेज को सेंड करके वो एवरीवन डिलीट करता है तो यहाँ पर जो आपको नोटिफिकेशंस आए थे यहाँ पर वो दिखेगा दोस्तों। तो आपको बिना कोई थर्ड पार्टी एप्लीकेशन डाउनलोड किए आप देख सकते हैं 24 घंटों के यहाँ पर नोटिफिकेशंस आपको दिखेंगे दोस्तों लास्ट 24 आवर्स के। तो ये कमाल का फीचर है, इसको यूज़ करना, ऑन करना नोटिफिकेशन हिस्ट्री को। एक बताने के एक और बार बताता हूँ आपको, सेटिंग्स में आने के बाद आपको आना है नोटिफिकेशन एंड स्टेटस बार में, उसके बाद आपको मोर setting में आना है, यहाँ पर मिलता है आपको नोटिफिकेशन हिस्ट्री, यहाँ से आप देख सकते हैं। अगले फीचर की बात करने के लिए आपको दो उंगलियों से पिंच करके यहाँ पर गॉट it पर क्लिक करना है। पहली बार आपने आए हैं इस setting में तो आपको वॉलपेपर्स पर क्लिक करके, एल्बम पर क्लिक करके अपने गैलरी का फोटो सेट करके रख सकते हैं लॉक या होम स्क्रीन पर। इसके अलावा स्टेटिक वॉलपेपर्स आपको यहाँ पर बहुत सारे मिलते हैं, जो वॉलपेपर आपको अच्छा लगे उसको आप यहाँ पर सेट करके यूज़ कर सकते हैं।
अगले फीचर की बात करने के लिए दो उंगलियों से पिंच करके आइकन्स पर क्लिक करके जो आपके एप्लीकेशंस हैं उनके स्टाइल को आप यहाँ पर चेंज कर सकते हैं, जो आपको स्टाइल अच्छा लगता है। कस्टम पर क्लिक करके यहाँ पर भी आप कस्टमाइज कर सकते हैं आप अपने आइकन्स को। अगले फीचर की बात करने के लिए दो उंगलियों से पिंच करेंगे, इस तरह से स्लाइड करेंगे, आप मोर में आएंगे, यहाँ पर आपको मिलता है होम स्क्रीन मोड। यहाँ पर आप करेंगे स्टैंडर्ड तो सारे एप्लीकेशंस आपको होम स्क्रीन पर ही मिलेंगे और आप यहाँ पर ड्राइवर मोड करेंगे तो इस तरह से स्वाइप अप करने के बाद एप्लीकेशंस आते हैं। अगले फीचर की बात करने के लिए दो उंगलियों से पिंच करना है, स्लाइड करके मोर में आना है। आपको यहाँ पर मिलता है आइकन पुल डाउन जेस्टर, ये ऑफ है तो इसको ऑन कर लेना। अब मान लो आप एक हाथ से फ़ोन को यूज़ कर रहे हैं, ये उंगली वहाँ पर नहीं जाएगा ना एक हाथ से फ़ोन यूज़ करते वक्त में। ये एप्लीकेशन आपको ओपन करना है तो क्या करना है, नीचे इस तरह से लॉन्ग प्रेस करेंगे तो छोटे हो जाएंगे एप्लीकेशन। कौन से ऐप को ओपन करना है उसके ऊपर उंगली छोड़ेंगे, वो एप्लीकेशन ओपन हो जाता है। अगले फीचर की बात करने के लिए दो उंगलियों से पिंच करके स्लाइड करके मोर में आएंगे, आपको यहाँ पर मिलता है लॉक होम स्क्रीन लेआउट। आप इसको ऑन करेंगे तो अब मान लो यहाँ पर जो एप्लीकेशन होम स्क्रीन पर हैं, जिस जगह पर हैं वो उसी जगह लॉक हो जाएंगे, अपने अपने जगह से हिलते ही नहीं। कभी कभी क्या होता है ऑटोमेटिक टच होकर ये एप्लीकेशन इधर चले जाता है, ये एप्लीकेशन इधर, ये प्रॉब्लम आपके साथ होती है तो इस setting को ऑन कर लेना। अगले फीचर की बात करने के लिए दो उंगलियों से पिंच करके स्लाइड करके आएंगे मोर में, आपको यहाँ पर मिलता है डबल टैप टू लॉक, इसको ऑन करेंगे तो अब मान लो आपको जहाँ पर भी होम स्क्रीन पर खाली जगह दिखेगा डबल टैप करना है, लॉक हो जाता है। अगले फीचर की बात करने के लिए दो उंगलियों से पिंच करेंगे, स्लाइड करके मोर में आएंगे, आपको आना है नीचे swipe down on home screen, यहाँ पर आकर नोटिफिकेशन टावर पर इसको सेट कर लेना है। अभी आपको नोटिफिकेशन पैनल निकालना है तो ऊपर से खींचने की ज़रूरत नहीं, नीचे से बस इतना करेंगे तो निकल कर आएगा। अगले फीचर की बात करने के लिए दो उंगलियों से पिंच करेंगे, यहाँ पर स्लाइड करके यहाँ पर आएंगे मोर में और आएंगे नीचे, आपको यहाँ पर मिलता है डबल टैप टू वेक और टर्न ऑफ स्क्रीन, ये ऑफ है तो इसको ऑन कर लेना। अब मान लो आप लॉक करके रखें फ़ोन को तो स्क्रीन पर डबल टैप करेंगे तो स्क्रीन ऑन हो जाता है। इसके बाद इसी setting में आपको यहाँ पर मिलता है क्लॉक स्टाइल, मतलब लॉक स्क्रीन पर जो आपको टाइमिंग बताता है, क्लॉक स्टाइल बताता है, स्टाइल आप यहाँ पर सेट कर लेना लॉक स्क्रीन पर क्लॉक स्टाइल। यहाँ पर है पॉकेट मिस्टच प्रिवेंशन, ये ऑफ है तो इसको ऑन कर लेना। अब मान लो आप जेब में फ़ोन को रखते हैं तो स्क्रीन वर्क करना बंद करेगा। कभी कभी क्या होता है ऑटोमेटिक टच होकर किसी को कॉल जाता है, कोई भी एप्लीकेशन ओपन होता है, ये प्रॉब्लम्स आपके साथ होते हैं तो इस setting को ऑन करना, स्क्रीन वर्क नहीं करेगा जेब में फ़ोन जाने के बाद में। इसके बाद यहाँ पर नीचे है रिसेंट टास्क मैनेजर, ये ऑफ है तो यहाँ से इसको ऑन कर लेना। डिस्प्ले रैम इंफॉर्मेशन को आप मेनू बटन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपका रैम कितना अवेलेबल है वो यहाँ पर दिखेगा। अगले फीचर की बात करने के लिए आपको आना है दोस्तों इस फ़ोन के सेटिंग्स में। उसके बाद आपको यहाँ पर वॉलपेपर एंड स्टाइल में आना है। यहाँ पर आपको मिलता है थीम्स, आपको यहाँ पर बहुत सारे थीम्स मिलते हैं, जो थीम्स आपको चाहिए उसको डाउनलोड करके आप यहाँ पर कर सकते हैं। एक एक्स्ट्रा तो आपको मिलता है यहाँ पर ऑफलाइन, और इसके अलावा और चाहिए तो आप यहाँ पर डाउनलोड करके रख सकते हैं जो आपको थीम अच्छा लगता है। पूरे फ़ोन का लुक चेंज हो जाता है। इसके बाद आएंगे नीचे कलर्स पर क्लिक करके यहाँ पर नोटिफिकेशन पैनल में आने के बाद कोई भी फीचर को ऑन करते हैं तो यहाँ पर ये ब्लू कलर दिख रहा है, इसका कलर आप यहाँ पर चेंज कर सकते हैं जो आपको कलर अच्छा लगे। इसके अलावा कस्टम पर क्लिक करके अपने मर्जी के हिसाब से आपको जो कलर अच्छा लगता है उसको भी आप यहाँ पर सेट कर सकते हैं। ये रहा। इसके बाद वॉलपेपर कलर पिकिंग पर क्लिक करके ओके करेंगे तो जिस कलर में आपका वॉलपेपर है होम स्क्रीन पर उसी कलर में ये सेट हो जाता है। ये आप करना चाहें कर लेना। तो चलिए दोस्तों आता हूँ बैक, आपको क्विक setting में आना है। यहाँ पर नोटिफिकेशन पैनल में ये फीचर गोल से दिख रहा है आपको, राउंड है ना ये आइकन्स, ये आप चेंज कर सकते हैं इसके स्टाइल को। ये देख लीजिए, मैं इस तरह से इसको कर लेता हूँ। ये देख लीजिए अभी कुछ इस आ, का स्टाइल इस तरह से हुआ है। अगले फीचर की बात करने के लिए इस नोटिफिकेशन पैनल में आएंगे। आप वाईफाई और हॉटस्पॉट दोनों एक साथ यूज़ कर सकते हैं इस फ़ोन में, ताकि आप अपने वाईफाई का इंटरनेट हॉटस्पॉट के ज़रिए किसी और को शेयर कर सके बिना उस फ़ोन में अपने वाईफाई का पासवर्ड डाले। इसके बाद आपको यहाँ पर मिलता है स्क्रीनशॉट बटन, यहाँ पर इस पर क्लिक करके भी स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। इसके अलावा थ्री डॉट पर क्लिक करके एडिट टाइल्स पर हम क्लिक करेंगे। यहाँ पर नीचे बहुत सारे और भी बटन मिलते हैं। Do not disturb को ले लेता हूँ ऊपर, इसके अलावा म्यूट नोटिफिकेशन को ले लेता हूँ ऊपर, इसके अलावा यहाँ पर किड स्पेस को ले लेता हूँ ऊपर, इसके अलावा फोकस मोड है और आपको बहुत सारे फीचर्स मिलते हैं, स्क्रीन रिकॉर्डिंग है, जो आपको चाहिए ले लेना। ये भी ऊपर आकर बैठ जाएंगे। Do not disturb को ऑन करेंगे तो आपको कॉल मैसेज कुछ भी आता है तो आपको पता ही नहीं चलेगा, क्योंकि आपका स्मार्टफोन वाइब्रेट भी नहीं होगा और फ़ोन की रिंगटोन भी नहीं बजेगी। इसके अलावा आप म्यूट नोटिफिकेशंस को ऑन करेंगे तो थोड़ी देर के लिए जब तक आप इसको ऑन करते हैं कोई भी एप्लीकेशन से आपको नोटिफिकेशन ही नहीं आएंगे। ऑफ करेंगे तो नोटिफिकेशंस आना शुरू हो जाएंगे। इसके बाद आपको यहाँ पर मिलता है किड स्पेस, एक कमाल का है दोस्तों, ये ज़रूर ऑन करना, एग्री एंड कंटिन्यू करना। एक और बार आपको गेस्ट स्टार्ट पर क्लिक कर देना है। settings पर क्लिक करके आप पैटर्न, पिन, पासवर्ड आप जो रखना चाहिए कर लेना। आपने लॉक्स पर पहले से लॉक सेट करके रखा है तो उसी से कंटिन्यू हो जाएगा। आपने सेट कर लिया। इसके बाद आप कौन से एप्लीकेशन को यूज़ करने की परमिशन बच्चों को देना चाहते हैं उस एप्लीकेशन को सेलेक्ट कर लेना। आपने कर लिया तो उसके बाद आपको नेक्स्ट पर अभी क्लिक कर देना है। यहाँ पर टाइम लिमिट को ऑफ करना, उसके बाद नेक्स्ट पर क्लिक करना है और ओके पर आपको क्लिक कर देना है। तो आप आएंगे इस किड स्पेस में, आप इस तरह से सेट करके बच्चों के हाथ में फ़ोन को देंगे, जो एप्लीकेशन आपने यहाँ पर सेलेक्ट करके रखा है वही एप्लीकेशन यूज़ कर सकेंगे। इसके अलावा कहीं और वो नहीं जा सकते, आ, कोई दूसरा एप्लीकेशन ओपन नहीं कर सकते, settings में नहीं जा सकते। और आप अपने रियल स्पेस में आना चाहते हैं तो थ्री डॉट पर क्लिक करके एग्जिट पर क्लिक करके यहाँ पर अपने लॉक को अनलॉक करना है। उसके बाद आप आएंगे रियल स्पेस में। इसके बाद से आपको अगली बार यूज़ करना है तो इतना सारा सेटअप करने की ज़रूरत नहीं। किड स्पेस पर एक बार हम क्लिक करेंगे तो ये डायरेक्ट ओपन हो जाता है। इसके अलावा और भी एप्लीकेशंस आप इसमें ऐड करके रखना चाहते हैं तो थ्री डॉट पर क्लिक करके हम कंट्रोल्स पर क्लिक करेंगे, उसके बाद अनलॉक करेंगे, उसके बाद यहाँ पर एडेड ऐप्स पर क्लिक करके और भी एप्लीकेशंस को आप यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं, ऐड कर सकते हैं। अगले फीचर की बात करने के लिए इस नोटिफिकेशन पैनल में आएंगे, स्लाइड करके आपको यहाँ पर दिखता है फोकस मोड। कोई भी एक एप्लीकेशन का आप नोटिफिकेशन थोड़ी देर के लिए बंद कर सकते हैं और वो एप्लीकेशन ओपन भी ना हो ऐसा कर सकते हैं। मैसेज को मैंने सेलेक्ट कर लिया, उसके बाद टर्न ऑन ना करूँगा तो ये देख सकते हैं ये मैसेज ओपन भी नहीं होगा और उसके नोटिफिकेशंस भी हमको यहाँ पर नहीं आएंगे। अभी यहाँ पर मैं इसको ऑफ करूँगा तो ये नोटिफिकेशंस भी आएंगे और ये एप्लीकेशन ओपन भी होगा। अगली बार से आपको इतना सारा सेटअप करने की ज़रूरत नहीं, एक बार हम इस पर क्लिक करेंगे तो ऑन हो जाता है। इसके अलावा और एप्लीकेशंस आप इसमें ऐड करके रखना चाहते हैं तो इसके ऊपर लॉन्ग प्रेस करना है, उसके बाद यहाँ पर और एप्लीकेशंस को आप यहाँ पर ऐड करके रख सकते हैं दोस्तों। अगले फीचर की बात करने के लिए नोटिफिकेशन पैनल में आना है। इसी स्क्रीन रिकॉर्डिंग हमने लिया था, आपको एक्स्ट्रा ऐप वगैरह लेने की ज़रूरत नहीं स्क्रीन रिकॉर्डिंग के लिए, आपको इस फ़ोन के साथ ही मिलता है। यहाँ पर कर लेना, सबसे पहले सारे setting कर लेना दोस्तों। स्क्रीन रिकॉर्डिंग करने से पहले क्या करना, होम इसके ऊपर लॉन्ग प्रेस करना। लॉन्ग प्रेस करके आप माइक्रोफोन की setting कर लेना और क्वालिटी की setting वगैरह कर लेना। आप सारे सेटिंग्स अपनी मर्ज़ी के हिसाब से करके आप इसको भी ऑन कर लेना। फ्रंट कैमरा से आपका फेस रिकॉर्डिंग होगा इतना राउंड से बबल में, ये आप कर सकते हैं आपको चाहिए तो। ये सारे सेटिंग्स करके आप यहाँ पर स्क्रीन रिकॉर्डिंग के ऊपर एक बार क्लिक करेंगे, इस पर क्लिक करके यहाँ से इसको ऑन कर सकते हैं। स्क्रीन रिकॉर्डिंग को, स्क्रीन रिकॉर्डिंग होना शुरू हो जाएगा। ये देख सकते हैं यहाँ पर आपका फेस दिखेगा। अगले फीचर की बात करने के लिए जैसे हम यहाँ पर ऐप ड्रावर ओपन करते हैं तो ये सर्च बार आता है, कीबोर्ड ओपन होता है, ये नहीं आना चाहिए। तो यहाँ पर हम मैनेज पर क्लिक करेंगे और ऐप ड्रावर setting पर हम क्लिक करेंगे। यहाँ पर दिखता है आपको आ, ये ऑफ कर लेना, आपको इस setting को ऑफ करेंगे तो जैसे आप ऐप ड्रावर ओपन करते हैं तो ये कीबोर्ड ओपन नहीं होगा। अगले फीचर की बात करने के लिए सेटिंग्स में आएंगे और आएंगे इस तरह से नीचे आपको आना है यहाँ पर ऐप्स में। यहाँ पर आपको मिलता है ऐप क्लोनर। आपको यहाँ पर जो एप्लीकेशंस दिखते हैं उनको आप डुअल करके यूज़ कर सकते हैं। बस आपको इस पर क्लिक करके यहाँ से इसको ऑन करना है, वो डुअल हो जाते हैं। इसके बाद सेटिंग्स में आने के बाद आपको एकदम नीचे आना है, यहाँ पर रियलमी लैब में आना है। यहाँ पर मिनी कैप्सूल, ये कमाल का फीचर है दोस्तों, एप्पल के 14 प्रो सीरीज़ का ये कॉपी किया है। आ, मिनी कैप्सूल होता है जैसे डायनामिक आइलैंड आता ना, ऐसे ही आएगा। आपको यहाँ पर छोटा सा दिख रहा होगा। बैटरी स्टेटस इसको भी ऑन करना, मिनी कैप्सूल इसको भी ऑन कर लेना। वो जो डायनामिक आइलैंड आता ना वैसे आएगा नोटिफिकेशंस आने के बाद या चार्जिंग वगैरह लगाने के बाद भी। अगले फीचर की बात करने के लिए आपको फ़ोन मैनेजर बोलकर एक एप्लीकेशन मिलता है इस फ़ोन में। यहाँ से इसको ऑन करना दोस्तों, अलो पर आप क्लिक करके इसको ओपन करना। बस ओपन करके आपको ऑप्टिमाइज़ करना है। जैसे आप ऑप्टिमाइज़ करते हैं तो आपका स्मार्टफोन लैग होना बंद करेगा। आप एक दिन में एक या दो बार इसको ज़रूर करना ऑप्टिमाइज़। ऑप्टिमाइज़ करेंगे तो फास्ट होता है आपका स्मार्टफोन। इसके अलावा क्लीन अप स्टोरेज पर हम क्लिक करके यहाँ से इसको क्लीन भी कर सकते हैं। यहाँ पर जो भी जंक फाइल वगैरह है वो क्लीन करता है तो आपका स्पेस है ना स्टोरेज का, वो और भी बढ़ेगा। तो चलिए इसके बाद यहाँ पर हम टूल्स पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर आपको मिलता है दोस्तों ऐप लॉक। यहाँ से आप ऐप लॉक सेट करके रख सकते हैं इस फ़ोन में। आ, इसको ऑन कर लेना और पैटर्न पिन पासवर्ड आप यहाँ पर जो रखना चाहे उसको रख लेना। उसके बाद यहाँ पर हाई वगैरह कुछ भी डाल देंगे तो चलेगा। उसके बाद यहाँ पर setting मतलब कौन से एप्लीकेशन को ओपन करने के बाद लॉक पूछना चाहिए उन एप्लीकेशन को आप सेलेक्ट कर लेना, आपने कर लिया। उसके बाद setting पर क्लिक करके यहाँ पर लॉक ऐप पर क्लिक करके यहाँ पर एग्जिटिंग the app पर इसको सेट कर लेना। अदर अनलॉक मेथड्स पर मतलब मतलब आप फिंगरप्रिंट से भी ऐप लॉक को यूज़ कर सकते हैं, फेस लॉक से भी यूज़ कर सकते हैं। अभी हम उस एप्लीकेशन को ओपन करेंगे तो ये लॉक पूछता है। अगले फीचर की बात करने के लिए इसी फ़ोन मैनेजर एप्लीकेशन को ओपन करेंगे। यहाँ पर इसी टूल्स पर क्लिक करके आएंगे, यहाँ पर हाइड ऐप्स, मतलब आप यहाँ से एप्लीकेशन को हाइड करके रख सकते हैं। यहाँ पर मैं हाइड करके बताऊंगा, पैटर्न पिन पासवर्ड जो रखना चाहे रख लेना। इसी अमेजोन को हाइड कर लूँगा। setting पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर कोड डायल करेंगे, hash zero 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 hash dial करेंगे। उसके बाद रेड पर क्लिक करके डन पर क्लिक करेंगे, वो अमेजोन हाइड हो जाएगा, हमको यहाँ पर नहीं दिखेगा। अभी उस एप्लीकेशन को यूज़ करने के लिए डायल पैड ओपन करना है, वही कोड डायल करना है। यहाँ पर आपको hash zero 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 hash dial कर देना है। जो एप्लीकेशन को आपने हाइड किया है यहाँ पर आपको वो दिखेंगे दोस्तों। अगले फीचर की बात करने के लिए आपको इसी फ़ोन मैनेजर को ओपन करना है। टूल्स पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर नीचे मिलता है प्राइवेट सेफ, मतलब आप यहाँ पर अपना डेटा छुपा कर रख सकते हैं, मतलब videos, photos, other files, documents वगैरह, ऑडियोस वगैरह आप छुपा कर रख सकते हैं। आप यहाँ पर जो भी छुपा कर रखेंगे वो आपको यहाँ देखना पड़ेगा, ये कोड डायल करके आपको देखना पड़ेगा। प्राइवेट सेव पर क्लिक करके आप यहाँ पर वो देख सकते हैं। वो फाइल मैनेजर में, गैलरी में शो नहीं होगा आपका डेटा जो आपने यहाँ पर ऐड करके रखा है। अगले फीचर की बात करने के लिए पंचल में आपको येलो कलर में जो लाइटिंग दिख रही है ये कैसे सेट करें आपको मैं बताऊंगा। इसको सेट करने के लिए एक एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेना पड़ेगा। उस एप्लीकेशन की लिंक है इस वीडियो के कमेंट्स में, कमेंट पिन है, उसकी लिंक मिलेगी, क्लिक करके डाउनलोड कर लेना। डाउनलोड करके इसको ओपन करना। वो एप्लीकेशन का नाम रहा रिंग रिंग। इस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेना, नहीं तो आप रिंग रिंग एपी के सर्च करेंगे क्रोम में तो आपको बहुत सारे वेबसाइट्स में मिलेगा ये एप्लीकेशन। ओपन करना, सारे परमिशंस देना, सारे परमिशंस देंगे तो ये ऑफ रहता है, तो सबसे पहले इसको ऑन कर लेना है। ये कंट्रोलर है, इस कंट्रोलर से आपको अपने कैमरा के पास लेकर जाना है इस रिंग को। उसके बाद यहाँ से आप इसको छोटा बड़ा कर सकते हैं और आप इस पर क्लिक करके बाय डिफ़ॉल्ट तो कुछ इस तरह से होता है ये। अब मान लो आपको कोई भी एक कलर सेट करना है तो आपको क्या करना है, सेगमेंट कलर पर क्लिक करके सिंगल कलर को सेलेक्ट कर लेना है। इस पर क्लिक करके प्रीसेट पर क्लिक करके उस कलर को यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है। ओके पर क्लिक करना है, इसके ऊपर क्लिक करके प्रीसेट पर क्लिक करके वही कलर को वापस से सेलेक्ट कर लेना है। तो अभी ये सेट हो जाता है कुछ इस तरह से। अगले फीचर की बात करने के लिए इस फोन के settings में आएंगे, आएंगे कुछ इस तरह से नीचे। यहाँ पर आपको स्पेशल फीचर्स में आना है, स्मार्ट साइड बार में आना है, यहाँ से इसको ऑन करना है। यहाँ पर एक साइड बार निकल कर आता है, इस तरह से आप सेलेक्ट करेंगे तो यहाँ पर एप्लीकेशंस निकल कर आते हैं, फीचर्स निकल कर आते हैं। एडिट पर क्लिक करके आप इनको माइनस करके निकाल कर अपने मनपसंद के एप्लीकेशन यहाँ पर ऐड करके रख सकते हैं। आपने जो भी एप्लीकेशन यहाँ पर ऐड करके रखा है, आप कुछ भी यूज़ कर रहे हैं तो तुरंत इस तरह से स्लाइड करके दूसरा कोई भी एप्लीकेशन यहाँ से आप ओपन करके यूज़ कर सकते हैं। और इसी स्पेशल फीचर में आने के बाद आपको यहाँ पर मिलता है जेस्टर्स एंड मोशंस मिलता है। इस setting में आना, स्क्रीन ऑफ जेस्टर्स में आना, यहाँ पर इन दोनों सेटिंग्स को ऑन करना दोस्तों, आपने ऑन कर लिया। अब मान लो आप लॉक करके रखे हैं फ़ोन को, तो आपको फ्लैश ऑन करना है तो we gesture करना, फ्लैश ओपन हो जाएगा, और ओ जेस्टर करना कैमरा ऐप ओपन हो जाता है ऑफ स्क्रीन से ही। ये आप यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों। अगले फीचर की बात करने के लिए आएंगे इस फोन के सेटिंग्स में, नीचे आएंगे, आपको आना है बैटरी में। उसके बाद आपको यहाँ पर मिलता है नीचे आने के बाद ऑप्टिमाइज्ड नाइट चार्जिंग। इसको ऑन करने के बाद आपका 80% से ज़्यादा चार्जिंग नहीं होगा स्मार्टफोन। आप रोज़ाना सुबह आठ बजे चार्जिंग लगाते हैं तो दो चार दिनों के बाद से एटी परसेंट से ज़्यादा चार्जिंग होना बंद कर देगा। ये बैटरी हेल्थ को सेफ रखता है, मेंटेन करता है दोस्तों, मतलब आपकी फ़ोन की बैटरी को ख़राब होने नहीं देता ये फीचर, इसको ज़रूर ऑन करना। अगले फीचर की बात करने के लिए आएंगे दोस्तों हम इस फ़ोन के सेटिंग्स में और आएंगे कुछ इस तरह से नीचे। आपको डिजिटल वेलबींग इस setting में आना है। यहाँ पर आप सुबह से लेकर अभी तक कितने मिनट्स और कितने घंटे फ़ोन को यूज़ किया है ये देख सकते हैं, कितने बार अनलॉक किया है ये देख सकते हैं, कितने नोटिफिकेशंस आए हैं ये भी देख सकते हैं। और आप इसके ऊपर आप एक बार क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको सारे एप्लीकेशंस दिखेंगे। आप कौन से एप्लीकेशन को टाइमर के साथ सेट करना चाहते हैं वो कर सकते हैं। एग्जांपल, इस फेसबुक को मैं एक दिन में एक ही घंटा यूज़ करना चाहता हूँ तो इस पर क्लिक करके एक घंटा टाइम हम यहाँ पर सेट करेंगे। हमने कर लिया तो एक दिन में हम अभी इस फेसबुक को एक ही घंटा यूज़ कर सकेंगे। इस तरह से आप और भी एप्लीकेशंस को टाइमर के साथ सेट कर सकते हैं। सेटिंग्स में आने के बाद आपको आना है इस तरह से नीचे। आने के बाद आपको यहाँ पर About डिवाइस में आना है। उसके बाद आपको यहाँ पर मिलता है रैम, इसके ऊपर क्लिक करके आप सिक्स जी बी तक रैम को और भी एक्सटेंड कर सकते हैं और भी सिक्स जी बी रैम को बढ़ा सकते हैं। कमाल का फीचर है दोस्तों ये तो। एक बार रिस्टार्ट now कर लेना, आप रिस्टार्ट करेंगे तो रैम बढ़ेगा। अगले फीचर की बात करने के लिए सेटिंग्स में आकर आएंगे नीचे, आपको यहाँ पर एडिशनल सेटिंग्स में आना है। उसके बाद एक्सेसिबिलिटी में आना है, यहाँ पर एक्सेसिबिलिटी मेनू है, यहाँ से हम इसको ऑन करेंगे, अलो पर क्लिक करेंगे, ओके करेंगे। यहाँ पर थ्री डॉट निकल कर आते हैं, इसके ऊपर हम क्लिक करेंगे तो इतने सारे फीचर्स हम यूज़ कर सकते हैं। पावर ऑफ कर सकते हैं, वॉल्यूम को कम ज़्यादा कर सकते हैं, रिसेंट ऐप्स को ओपन कर सकते हैं और ब्राइटनेस को कम ज़्यादा कर सकते हैं, यहाँ से लॉक कर सकते हैं और नोटिफिकेशन पैनल को लेकर आ सकते हैं, किस किस ऐप से नोटिफिकेशन आए हैं ये भी देख सकते हैं, स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। अगले फीचर की बात करने के लिए सेटिंग्स में आएंगे और एडिशनल setting में आएंगे और यहाँ पर आएंगे एक्सेसिबिलिटी में। उसके बाद इस तरह से स्लाइड करेंगे तो आने के बाद आपको नीचे मिलता है रिमूव एनिमेशंस। आप इसको ऑन करेंगे तो बैक आता हूँ, ओपन करता हूँ तो कितना फास्ट ओपन क्लोज होता है आपका स्मार्टफोन ये देख सकते हैं।
अभी एक बार मैं इसको ऑफ करके बताऊंगा आपको, ओपन क्लोज करता हूं तो स्लो ओपन क्लोज हो रहा है ना, ये देख सकते हैं। तो आप इस रिमूव एनिमेशंस को ऑन करके अपने स्मार्टफोन को फास्ट कर सकते हैं। इसके बाद इसी के ऊपर मिलता है हाई कॉन्ट्रास्ट टेक्स्ट, मतलब अपने टेक्स्ट को, अपने फॉन्ट्स को आप कॉन्ट्रास्ट में ला सकते हैं कुछ इस तरह से ऑन करके इसको। अगले फीचर की बात करने के लिए हम आएंगे इस फोन के सेटिंग्स में, नीचे आएंगे एडिशनल setting में आएंगे, सिस्टम नेविगेशन में हम आएंगे, यहाँ पर जेस्टर्स पर हम सेट करेंगे, इसको कैंसिल करेंगे, बटन्स हिड हो जाएंगे। आप बैक इस और इस साइड से आप बैक आ सकते हैं। होम बटन ये रहा, रिसेंट टास्क रिमूव करना चाहते हैं तो नीचे से लॉन्ग टैप करके आप रिसेंट टास्क को भी रिमूव कर सकते हैं।